Good morning everyone, this is Spick and Span Learning. तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास फोर का जो हमारा मोरल साइंस का बुक है लिव गुड, वो चैप्टर नंबर टू उसका हम आज की इस वीडियो में समझेंगे, Cocoon and the Butterfly. तो एक Cocoon और एक Butterfly की कहानी है, देखते हैं क्या कहानी क्या है फिर। Once there live a man, his name was Bruce. तो एक समय की बात है, एक आदमी रहता था जिसका नाम था Bruce. One day he saw a cocoon. उसने एक Cocoon को देखा एक दिन, ठीक है। He loved butterflies he and had a craze for its. वो Butterfly को बहुत ज़्यादा पसंद करता था और उसका क्रेज़ भी था उसके पास। क्रेज़ का मतलब एक किसी चीज़ के लिए दीवानगी होती है, पागलपन होता है ना, उसे कहते हैं। वंडरफुल कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स, जो हम लोग बटरफ्लाइज में देखते हैं अलग अलग कलर्स होते हैं, डिफरेंट कलर्स होते हैं, उसी का क्रेज़ था उसे। In fact he used to spend a lot of time around butterflies. और ये जो ब्रूस था मैक्सिमम टाइम अपना जो स्पेंड करता था, यानी कि टाइम को व्यतीत करता था इस बटरफ्लाइज को देखने में, उसके पीछे दौड़ने में। Bruce knew how a butterfly would struggle to transform from an ugly caterpillar into a beautiful one. अब ब्रूस जानता था कि कैसे एक, अ, Butterfly बनने के लिए जो स्ट्रगल करना होता है, एक छोटे से, अ, बोलते हैं उसे बच्चों, छोटे से, अ, कैटरपिलर जो होता है, कीड़ा होता है, उससे एक सुंदर सा Butterfly बनने का जो सफ़र होता है इसमें। तो many of us know that a beautiful and colourful Butterfly comes from an unappealing worm. तो हम लोग ये भी जानते होंगे बच्चों, बहुत सारे लोग बच्चे जानते होंगे आप लोग कि कोई भी अगर कै-, कै-, कैटरपिलर आप देखे होंगे, उसी से ट्रांसफॉर्म होके एक नए रूप में हमारे पास जो बन के आता है, जो नया बर्ड बनता है, इंसेक्ट छोटा सा बनता है, उसे Butterfly बोलते हैं। तो Bruce saw a cocoon with tiny opening. तो एक दिन की बात थी, ब्रूस ने देखा एक Cocoon, उसे छोटा सा छेद था जिससे निकलने वाला था Butterfly. It mean that the butterfly was trying to make its way to enjoy its world. तो Cocoon से ब-, ब-, Butterfly निकलेगा तभी तो उस प्रोसेस होता है निकलने का बच्चों, थोड़ा टाइम पीरियड होता है, तो टाइम लगता है उसमें निकलने में, तो तभी इस दुनिया में आएगा और क-, अपने रंग बिरंगे पंख दिखाएँगे हमें। He decided to sit over the and watch how the butterfly would come out from of the cocoon. तो वो डिसाइड किया कि मैं देखूँगा बैठकर वो Cocoon से कैसे, उस Cocoon से कैसे Butterfly बाहर आता है, स्टेप बाय स्टेप देखना चाहता था। He was watching and butterfly struggling to break the shell of several hour. वो बैठ के देखने लगा कि किस तरह उस सेल्स को, अ, कई घंटों तक, कई घंटों तक, अ, स्ट्रगल कर रहा है उसे तोड़ के काट कर निकलने की कोशिश में, ठीक है।
He spent almost more than ten hours with the cocoon and the butterfly. वो लगभग दस से ज़्यादा घंटे इस सफ़र के लिए वहाँ पर बैठा रहा, उसमें टाइम व्यतीत किया। The butterfly had been struggling very hard for hours to come out through the tiny openings. और उस दस घंटे के बाद ही वो आया, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा उस बटरफ्लाई को उस Cocoon से बाहर निकलने के लिए। Unfortunately even after continuous attempt of several hours, और कुछ ऐसा हुआ, इतने जो ज़्यादा देर तक स्ट्रगल किया उस बटरफ्लाई ने बाहर निकलने के लिए, there was no progress. It seems that the butterfly tried its best and could not give any more try. तो देखिए, जब बॉडी एफर्ट छुक करना छोड़ दे तो इसी तरह बटरफ्लाई का बॉडी जो है अब कोशिश करना छोड़ रहा था, क्योंकि दस घंटे लगातार जो उन्होंने कोशिश किया था उस Cocoon से बाहर निकलने का, लेकिन कुछ हो नहीं पा रहा था। Bruce, who had a passion and love for butterfly, decided to help the butterfly. अब ब्रूस ने जो इतना ज़्यादा वो दीवाना था, पागलपन था उस बटरफ्लाई को लेके, उसने सोचा क्यों ना इसे की मदद की जाए। डिसाइड करता है कि मैं इसकी मदद करूँगा। He got a pair of scissor and tweak the cocoon to make larger opening. तो गया और सीजर लेके आया और उसे थोड़ा सा काट दिया, जिस जगह से Cocoon से बाहर निकलेगा हमारा बटरफ्लाई उस जगह का थोड़ा सा बड़ा कर दिया। अब for the butterfly and remove the remaining cocoon, और उसके बाद Cocoon को निकाल दिया, अलग कर दिया। The butterfly emerge without any struggle. अब बटरफ्लाई जो है उस थोड़ा दस घंटे का स्ट्रगल के बाद बाहर आ चुका था। Unfortunately the butterfly looked no longer beautiful and had a swollen body and small and withered wings. अब देखिए, जब हम स्ट्रगल करते हैं, जब कोशिश करते हैं, तभी हमारे बॉडी पे हमारे में निखार आता है, वो सुंदरता आती है। तो बच्चों यहाँ तो डायरेक्ट निकल गया, थोड़े से स्ट्रगल किया था, जब पूरा प्रोसेस से खुद ही बाहर आएगा तभी वो सक्सेस होता है ना। तो उतना सुंदर रहा नहीं बटरफ्लाइज जो था, उसके विंग्स सुंदर थे नहीं और छोटे छोटे विंग्स हो गए थे, बॉडी फूला हुआ था। Bruce was happy that he made the butterfly come out of the cocoon without any more struggles. Bruce बहुत खुश था कि उसने उस बटरफ्लाई को बाहर निकाल दिया था, ज़्यादा मेहनत नहीं करने दिया था इसके लिए, ठीक है, हेल्प किया था। He continue to watch the butterfly and he was quite eager to watch the butterfly with its beautiful wings. तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था उसके विंग्स के साथ उसको देखने के लिए, तो लगातार वो देखे जा रहा था जो बाहर निकाल दिया था। तो ठीक है, ब्रूस जो है।
uh, thought that at any time the butterfly might expand the wings, shrink the body and the wings could support the body. तो यही देख देख के आ, सोच भी रहा था कि जो Butterfly है कभी भी अपने विंग्स को बढ़ा फैलाएगा, उड़ेगा, अपने विंग्स को बॉडी को थोड़ा सा साफ करेगा। Unfortunately neither the wings expanded, ठीक है, और इनलार्ज। और ऐसा हुआ कि जो किसी होना नहीं चाहिए था कि उसका जो विंग्स है एक्सपेंड नहीं हुआ, बड़ा नहीं हुआ। The swollen body यानी कि जो फूला हुआ बॉडी था कम तो हुआ। Unfortunately the butterfly just crawled around the withered wings and huge body. जो मोटा सा बॉडी था जो अच्छे से बन नहीं पाया था बाहर आने के लिए Cocoon से, उसके वजह से वो उड़ नहीं पा रहा था, इधर उधर रेंग रहा था उसी टेबल पे जहाँ पर उसने रखा था। It was never able to fly all through its life. अब ये उड़ नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये लायक नहीं था उड़ने का अपनी इस लाइफ, लाइफ को। Although Bruce did it with good intention, भले ही हमने देखा कि ब्रूस ने अच्छे इंटेंशन के साथ इसको किया था। Only going through the struggle the butterfly would have emerge like any other beautiful butterflies. जब आप जानते होंगे बच्चों कि जब, आ, मेहनत करेंगे Butterfly कोशिश, उसके बाद ही वो सक्सेस होते हैं और तभी एक सुंदर Butterfly में होते हैं। The continuous effort from the butterfly to come out of its cocoon could let the fluid store in the body convert into wings. जो बॉडी पे लिक्विड होते हैं ना, जो अभी बोले हमने कि उसके पूरा बॉडी फूला हुआ था, वही उसके विंग्स बनाने में उनकी मदद करते हैं, ठीक है। तो ये जो कर नहीं पाया, ये तो विंग्स बनाने में हेल्प नहीं हो पाया, जिसके वजह से ये उड़ नहीं पाएगा अब। Thus the body would become lighter and smaller and wings would be beautiful and large. और जब बॉडी, अ, जो उसका होता है, अ, जैसे जैसे स्ट्रगल करेगा बॉडी हल्का होता जाएगा और जो उसका लिक्विड था वो सारा विंग्स की ओर चला जाएगा, जिसके वजह से बॉडी के साथ उसका अटैचमेंट अच्छा हो जाएगा और वो उड़ने के लायक हो जाएगा, एक सुंदर ब्यूटीफुल बनेगा हमारा butterfly. So if you do not want to undergo any struggle we would not be able to fly. तो हम लोग जब तक कोशिश नहीं करेंगे ना, जैसे उसे नहीं कर पाया, उसे करने नहीं दिया गया, तब तक हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं लाइफ में। देखिए मैजिक वर्ड से स्ट्रगल मेक अ साइन। जब हम मेहनत करते हैं, जब कोशिश करते हैं, जब हम स्ट्रगल करते हैं तो हमारी लाइफ जो है चमकदार हो जाता है। तो बच्चों था वीडियो हमारा चैप्टर नंबर 2 का Explanation. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक bye bye and take care.